Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ आलू और प्याज से बनी हुई बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। कम सामान में ही बनके तैयार होती है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए पे बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में चार प्याज लिया है, जिसे हमने स्लाइस में कट कर लिया है। तो इसे ऐसी पतले पतले स्लाइस में कट कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे, इसे हाथों से एक एक लच्छे को अलग कर लेंगे। तो इसे हाथों से अच्छे से अलग कर लीजिए ताकि इसके जो परतें हैं ना, सारा अलग अलग हो जाए। तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। अगर आपके पास बड़े प्याज हो तो आप तीन ही लें। तो ये देखिए, हमने प्याज के परतों को अलग कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें आधी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे हल्का सा क्रश करके डालें। अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। अब हम इसमें चावल का आटा लेंगे। तो यहाँ पे हमने तीन से चार चम्मच के करीब चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसके जगह कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। साथ में हम इसमें दो चम्मच के करीब बेसन डालेंगे। तो इसे अच्छे से अब हमें मिक्स करना है। तो सारे प्याज और मसाले को हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी हमने नमक नहीं डाला है, नमक हम बाद में डालेंगे। तो ये देखिए, हमने इसे मिक्स कर लिया। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है, इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें नमक डालेंगे, तो स्वाद के अनुसार नमक डालिए। तो फिर से हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो देख सकते हैं सारे मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे हमने कुछ उबले हुए आलू लिया है। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम के करीब उबले हुए आलू लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ग्रेट करेंगे। तो पतली वाली जो ग्रेटर होती है ना, उससे हम ग्रेट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे मैश भी कर सकते हैं, बस ध्यान रहे इसमें एक भी गुठलियाँ ना रहे। तो ये देखिए, सारे आलू को हमने ग्रेट कर लिया। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने आधी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधी चम्मच नमक डालेंगे या फिर स्वाद के अनुसार नमक डालिए। नमक हमने प्याज में भी डाला है, उस हिसाब से नमक डालेंगे। आधी चम्मच चाट मसाला पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर। बहुत ही ज़्यादा मसाले अब हम इसमें नहीं डालेंगे, इसे अच्छे से मिला लेते हैं।
तो देख सकते हैं आलू को हमने अच्छे से मिला लिया है। तो इसे हल्का सा ऐसे मसल लीजिए, क्योंकि अगर इसमें गुठलियाँ हो ना तो वो निकल जाए। अब हम हाथों में हल्का सा तेल लगाएँगे और इसे हम रोल करेंगे। तो इसे नींबू के आकार का हम इसे रोल करेंगे। तो ये देखिए, तो इसी तरह से हमें बहुत सारा बना के तैयार कर लेना है। तो पहले हाथों में हल्का सा तेल लगा लीजिए, थोड़ा सा स्टफिंग को तोड़िए और फिर इसे हाथों से अच्छे से गोल करते हुए नींबू के आकार का हम बनाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने बहुत सारा बना के तैयार कर लिया। अब हम क्या करेंगे, एक बार हम प्याज को मिक्स कर लेते हैं। फिर आलू वाले जो हमने स्टफिंग तैयार किया था उसे उठाएंगे, प्याज में इसे अच्छे से कोट करते हुए इसे हम पकोड़े की तरह बनाएंगे। तो हाथों से इसे हल्का सा दबाते हुए हम इसे सेट कर देंगे ताकि ये फ्राई होने के टाइम खुले ना। तो ऐसे ही एक एक करके आलू को उठाइए, प्याज के साथ इसे अच्छे से कोट करते हुए हाथों से दबाते हुए इसे सेट कर देते हैं। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। तो इसे हाथों से अच्छे से दबा दें ताकि ये फ्राई करने के टाइम ना, नहीं तो खुल जाएगा। तो इस नाश्ते को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। बच्चे हो या बड़े सबको पसंद आएगा ये रेसिपी। तो ये देखिए हमने बहुत सारा बना के तैयार कर लिया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए। तो तेल अच्छा सा गर्म हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके पकौड़े को डालेंगे। तो तेल भी में एक बार में जितना आए उतना पकौड़ा डालें और एक साइड से दो मिनट के लिए पहले सिकने दें। तो ये देखिए दो मिनट हो गया है। तो इसे एक एक करके हम पलट देंगे और फिर दूसरी साइड से भी हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पर ही फ्राई होने देंगे। तो गैस को मीडियम ही रखें, तेज़ आंच पे इसे फ्राई ना करें, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसे ऐसे एक से दो बार उलट पुलट के हम फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को एक एक करके प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को हम ऐसे फ्राई कर लेंगे दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो देख सकते हैं गर्मा गर्म प्याज और आलू का पकोड़े बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।